हेलो गाइस, आज हम लोग अभी एक ऐसे स्टॉक के बारे में बात करेंगे। जी हाँ, जिसमें एक ज़बरदस्त ऑर्डर मिला है और उसका खबर का इम्पैक्ट जो है आज के ट्रेडिंग सेशन पे आपको मिलेगा। 1600 करोड़ की ऑस्ट्रेलिया से इनको एक बहुत बड़ी प्रोजेक्ट की ऑर्डर मिली है और इस ऑर्डर के वजह से ये कंपनी आज आपको फोकस पे दिखा सकती है। देखिए, वीडियो पे पूरा बने रहिएगा। इस स्टॉक पे आपको आ, होल्डिंग्स या लंबे टर्म के लिए बिल्कुल भी होल्ड नहीं करना है, क्योंकि इस स्टॉक पे बहुत ज़्यादा फंडामेंटल्स स्ट्रॉन्ग नहीं है और ये हाल ही की LISTING कंपनी है। तो पूरी डिटेल्स लेके जाइएगा, क्या है ऑर्डर, क्या है इनके बिजनेस का पूरा मामला, क्या करती है कंपनी, सारी डिटेल्स लेके जाइएगा। सिर्फ स्टॉक का नाम देख के भागिएगा तो हो सकता है आपको बहुत सारी चीज़ें मिस कर जाएं। देखिए, सबसे पहले स्टॉक का नाम दिखाता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कहाँ से ऑर्डर मिला है और इसका इम्पैक्ट इसके शेयर प्राइस पे क्या हो सकता। तो देखिए, सबसे पहले स्टॉक का नाम मैं आपके सामने रखता हूँ। जी हाँ, नन अदर देन मैं बात कर रहा हूँ Sterling Wells and Wilson Solars Limited के बारे में। ये इस कंपनी पे जो ये ऑर्डर मिला है, ये ऑर्डर कहाँ से मिला है इसके बारे में भी मैं आपको अभी थोड़ी सी डिटेल्स में बता देता हूँ, उसके बाद आगे हम लोग बात करेंगे। जी हाँ, यहाँ पे देख लीजिए, Sterling and Wilson Solars bags and orders of worth sixteen hundred crore in Australia. ये खबर कब की है? ये खबर आज की ही है। आप देख लीजिए, सितंबर 2020, ठीक है, सेवन सितंबर जो कि आज ही का डेट है। कंपनी इंजीनियरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर की कंपनी है और इनको जो ऑर्डर मिला है इसके वजह से देखिए स्टॉक पे ऑलरेडी फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन पे ही आपको एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला था। पाँच परसेंट के आसपास में तेज था ये स्टॉक। अभी भी ये स्टॉक 52 वीक हाई से लगभग 60 परसेंट नीचे मिल रहा है। इस स्टॉक पे लॉन्ग टर्म के लिए क्यों ना बने, इसके लिए एक झलक मैं आपको दिखाता हूँ कि इस स्टॉक के फंडामेंटल्स पे एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। देखिए, सबसे पहला प्रॉब्लम है कि इनके शेयर्स जो है अड़तालीस परसेंट प्लेस्ड हैं। इंजॉय कीजिएगा न्यूज़ का और आज की तेज़ी का, एक से दो दिनों की तेज़ी का। इस पे लॉन्ग टर्म बिल्कुल ना बनिएगा, डेड स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा है और return on capital employed, return on equity ठीक ठाक है, डिविडेंड पेयर स्टॉक है, बट प्लेस्ड की कैटेगरी की वजह से मुझे ये स्टॉक लॉन्ग टर्म के पोर्टफोलियो पे या फिर आप थोड़ी सी लंबे शॉर्ट टर्म के लिए इस स्टॉक को अगर ख़रीदना चाहते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि इसे होल्ड नहीं करना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बाकी जिन लोगों ने होल्ड करके रखा होगा उनकी अपनी समझ होगी, वो कुछ समझ के इस स्टॉक को होल्ड कर रहे होंगे। अगर हम लोग बात करेंगे इस कंपनी के बारे में तो ये कंपनी 2017 पे रामकृष्णा एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड के नाम पे थी, as a private limited company under the Companies Act 2013।
उसके बाद आपको पता होना चाहिए कंपनी हाल ही की LISTING है। मैं इसका मैक्सिमम चार्ट पैटर्न लगाता हूँ, देखिए आपको स्क्रीन पे नज़र आएगा। आप स्क्रीन पे देख पाएंगे कि ये स्टॉक हाल ही की LISTING है और ये LISTING वाली डेट कब की है। तो ये LISTING वाली जो डेट है वो 2019 की है, 23 अगस्त 2019, मतलब एक साल हुआ है। कंपनी देखिए डाउन ट्रेंड पे ही जा रही है। तो इस चीज़ से समझना चाहिए कि क्यों ऐसा है। तो इसका सीधा-सीधा जो कंपनी का असर पड़ा है वो है इनके प्लेज्ड का, प्लेज्ड किए हुए शेयर्स के वजह से कंपनी का डेट भी बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। देखिए बिजनेस एरिया देखिए, the company is a global pure play end to end solar engineering, procurement and construction solutions provider and was the world's largest solar EPC solution provider in 2018 based on annual installations of utility scales, ठीक है, photovoltaic PV systems of a more than 5 megawatt peak. It provides EPC services primarily for the utility scale solar power projects with a focus of the project designs and engineering and manage all aspects of the project's executions from the uh, जो भी चीज़ें हैं ये सोलर का कंस्ट्रक्शन, सोलर के जो भी सोलर पावर जनरेशन पे जो भी चीज़ें लगती हैं वो इनका काम है। अगर हम लोग बात करेंगे इस कंपनी के अभी हाल फिलहाल के रिजल्ट्स की, तो मार्च क्वार्टर का रिजल्ट यहाँ पे मौजूद है। मार्च क्वार्टर में इनको प्रॉफिट काफ़ी ज़बरदस्त हुआ, देख लीजिए। बट जून क्वार्टर का रिजल्ट अभी हमारे पास नहीं है और ये जून क्वार्टर का रिजल्ट आएगा तो आपको समझ में आएगा कि स्टॉक पे करना क्या चाहिए। लेकिन आज शॉर्ट टर्म पे ये स्टॉक आज कल एक दो दिनों तक हो सकता तेज रहे, आज काफ़ी तेज रह सकता है इस ऑर्डर के वजह से, और इसीलिए मैं वीडियो कवर कर रहा हूँ। इस पे लॉन्ग टर्म नहीं बनने की दो बड़ी वजह है, पहला प्रमोटर्स की होल्डिंग पे गिरवी और दूसरा डेट स्ट्रक्चर 1.14 के आसपास में है। बाकी कोई भी पैरामीटर्स अच्छा रहे, बट ये दो पैरामीटर्स में मैं बहुत ज़्यादा फोकस करता हूँ और मुझे ऐसा लगता है आपको भी करना चाहिए। अगर किसी कंपनीज़ के प्रमोटर्स की होल्डिंग गिरवी रखी हुई है, that means घर के लोग ही घर वालों पे विश्वास नहीं कर रहे हैं, तो बाहर के लोग उस पे क्यों विश्वास करें, क्यों बिलीव करें? इस चीज़ का और इस सवाल का जवाब हमें कमेंट सेक्शन पे ज़रूर दीजिएगा। सेम प्रमोटर्स के साथ भी वही होता है, प्रमोटर्स भी मेंबर्स होते हैं इनसाइड the house और कंपनी का पूरा डिटेल्स रखते हैं। अगर उनके शेयर्स गिरवी हैं तो कहीं ना कहीं कुछ तो प्रॉब्लम है, इस चीज़ को मान के चलना होगा। और स्टॉक पे आज की ट्रेडिंग सेशन पे तेज़ी होगी, तेज़ी को किस तरह से एंजॉय कीजिएगा ये आपकी जिम्मेवारी है। आप ट्रेडिंग कीजिए, एंजॉय कीजिए। आज रैली रहेगी इस स्टॉक पे, तेज़ी रहेगी, हो सकता है एक दो दिनों तक तेज़ी रहे, ऐसा संभव हो सकता है। तो एक और भी चीज़ मैं कहूँगा, मार्केट का सिचुएशन बहुत अच्छा नहीं है पॉजिटिव सेंस पे। हो सकता मार्केट डाउन साइड रहे तो मार्केट को भी थोड़ा सा आप ज़रूर नज़र बना के रखिएगा। निफ्टी अभी थोड़ा सा ट्रेंड इनका चेंज हुआ है, निफ्टी पे थोड़ी सी बेयरनेस आपको देखने को मिलेगी। हो सकता है निफ्टी 1100 के आसपास में आता दिखे पिछले अगले कई दिनों के आसपास में। तो इस चीज़ को देखते हुए Sterling and Wilson Solars limited पे एक खबर थी, इस खबर को मैंने आपके सामने प्रेजेंट किया। कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिएगा और हमें बताइएगा कि क्या मैंने जो कहा वो आपको सही है। लॉन्ग टर्म के लिए बिल्कुल नहीं, शॉर्ट टर्म पे एंजॉय करना है तो ज़रूर कीजिए। सिक्सटी परसेंट नीचे मिल रहा है फिफ्टी टू वीक लो हाई से। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.